आप देख रहे हैं MNS news, सच जरूरी है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं MNS news live. खबरों की शुरुआत से पहले एक नजर आज के Headline पर। पुलिस और एटीएस की पूछताछ में सीमा हैदर के बयानों में मिला अंतर, पकड़े गए दो झूठ। पाकिस्तान की सीमा हैदर से पहले पुलिस ने पूछताछ की, फिर एटीएस पूछताछ कर रही है और अब जब सभी बयानों को मिलाया जा रहा है तो देखने को मिल रहा है कि उसने बयान कई बार बदले हैं। डीजीपी मुख्यालय लखनऊ की तरफ से जारी किए गए एक प्रेस नोट के मुताबिक सीमा हैदर ने यूपी के सनौली बॉर्डर से नहीं बल्कि सिद्धार्थनगर के रूपनदेही खुनबा बॉर्डर से भारत में एंट्री की थी। यही नहीं, सीमा की सचिन से पहली बार बात 2020 में हुई थी, जबकि सीमा ने पहले 2019 में बात होने की बात बताई थी। केंद्रीय एजेंसी की जांच में यह बात सामने आई है कि 13 मई को भारत नेपाल सीमा सोनौली सेक्टर और सीतामढ़ी सेक्टर में किसी भी थर्ड नेशन सिटीजन की मौजूदगी की कोई जानकारी सामने नहीं आई है। सीमा और सचिन ने इन्हीं दोनों जगहों से भारत में एंट्री का दावा किया था। जब उस दिन से सीसीटीवी फुटेज खंगाले गए तो वहां कहीं भी सीमा दिखाई नहीं दी। जैसा कि नियम है कि तीसरे देश का कोई भी नागरिक भारत नेपाल सीमा से इस पार या उस पार जाता है तो दोनों देशों की पुलिस एक दूसरे को इसकी जानकारी देती है, लेकिन ऐसी कोई सूचना भारत पुलिस को नहीं मिली। इससे साफ पता चलता है कि दोनों ने झूठ कहानी बनाई थी। ऐसा क्यों किया, इसकी अभी जांच की जा रही है। जांच में यह खुलासा हुआ है कि नेपाल में न्यू विनायक होटल के कमरा नंबर 204 में सीमा हैदर और सचिन फर्जी नाम और पते के साथ रह रहे थे। वहां सीमा ने खुद को भारतीय और सचिन की पत्नी बताया था। होटल के रजिस्टर में भी दोनों ने अपने असली नाम नहीं बताए थे, बल्कि फर्जी नाम वहां पर दर्ज थे। सचिन एक दिन पहले ही नेपाल पहुंच गया था, जबकि सीमा अगले दिन नेपाल पहुंची। सीमा हैदर ने एटीएस की पूछताछ में कबूला कि वो सचिन के अलावा दूसरे भारतीय मर्दों के संपर्क में भी थी। सीमा ने इन लोगों से भी पबजी गेम खेलते हुए जान पहचान बनाई थी। जिन लोगों से सीमा ने संपर्क किया था ज्यादातर दिल्ली एनसीआर के थे। सीमा ने जिन लोगों से पबजी के जरिए बात की थी उन्हें भी ढूंढा जा रहा है। अगली खबर, आतंकी पाशा का 24 तक बढ़ा पीसीआर।
कर्नाटक के बेलगाम जेल से प्रोडक्शन वारंट पर नागपुर लाया गया आतंकी बशीरुद्दीन नूर अहमद उर्फ अफसर पाशा का बुधवार को पुलिस रिमांड समाप्त होने पर धंतोली पुलिस ने उसे न्यायालय में पेश किया। न्यायालय में मौजूद प्रकरण के जांच अधिकारी ने न्यायालय के समक्ष बताया है कि उस पर धंतोली थाने में 2 मामले दर्ज है। एक मामले में पूछताछ हो गई है और दूसरे में पूछताछ बाकी है। जांच अधिकारी ने 12 मुद्दों पर पूछताछ करने के लिए न्यायालय से पाशा का न्यायिक हिरासत से पुलिस रिमांड पर देने की गुजारिश की। इसके बाद न्यायालय ने पाशा को 24 जुलाई तक धंतोली पुलिस को रिमांड पर भेजने का आदेश दिया है। गौरतलब है कि अफसर पाशा के साथी जयेश पुजारी उर्फ जयेश कांधा शाकिर ने ही पुलिस के सामने उजागर किया था कि उसका पाशा के साथ केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी को धमकी भरे फोन कराने के मामले में गहरा संबंध है। इसके बाद धंतोली पुलिस हरकत में आ गई और आतंकी संगठन से जुड़े पाशा को बेलगाम जेल से नागपुर लाने की मशक्कत शुरू की। बुधवार तक उससे पहले धंतोली पुलिस ने 10 करोड़ के प्रकरण में पूछताछ की। इसके बाद उसे बुधवार को न्यायालय में पेश किया गया। अफसर पाशा से 100 करोड़ की फिरौती मांगने के मामले में पूछताछ होनी है, इसलिए न्यायालय ने उसे 24 जुलाई तक पुलिस रिमांड पर भेजने का आदेश दिया है। जयेश पुजारी और अफसर पाशा पर धंतोली थाने में मामले दर्ज है। एक 100 करोड़ और दूसरा 110 करोड़ रुपए की फिरौती मांगने का है। इसी के साथ देश दुनिया की तमाम खबरों के साथ जुड़े रहे और देखते रहे MNS news live. नमस्कार।
ये है MNS news network और आप देख रहे हैं MNS news.